जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का Satya Excellent यूट्यूब चैनल पे। आज की डेट में लेकर आया हूं आप सभी के लिए एक सरकारी नौकरी की जानकारी। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। और यहाँ पे जो आपको पोस्ट देखने को मिल जाता है सेंट्रल रिक्रूटमेंट सेल, जो कि आर्मी ऑर्डिनेंस क्रॉप सेंटर के अंतर्गत ये नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाता है। यदि बात करें पोस्ट की तो इसमें अलग-अलग पोस्टों पर अलग-अलग सीटें खाली है और यहाँ पे किस स्टेट में किस पोस्ट की सीट खाली है सारी जानकारी आपको इस नोटिफिकेशन में देखने को मिल जाता है। मैं आपको बता दूं, यदि आप ITI के छात्र हैं और कोई भी वैकेंसी की अपडेट आती है, चाहे वो सरकारी नौकरी की हो या प्राइवेट नौकरी की हो, यदि आपको जानकारी सबसे पहले चाहिए तो इस वीडियो के नीचे आपको एक बटन दिख रहा होगा सब्सक्राइब वाला, उसे जरूर दबाइएगा। मैं आपको बता दूं साथियों, यहाँ पे आप नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर जो आपको पोस्ट के बारे में जानकारी देखने को मिल जाती है, यहाँ पे आप पढ़ भी सकते हैं, application are invite form eligible candidate for following group C post है। मतलब कि यहाँ पे जो पोस्ट आपको देखने को मिलेगा ग्रुप सी के अंतर्गत देखने को मिलेगा और सारे पोस्टों के बारे में डिटेल में आपको जानकारी यहाँ से देखने को मिल जाती है। पहले नंबर पे जो पोस्ट आपको देखने को मिल जाता है यहाँ पर एमए का पोस्ट है, जिसका पूरा नाम होता है मटेरियल असिस्टेंट, जिसमें टोटल सीटें आपको खाली देखने को मिल जाती है उन्नीस। कितने आपको सैलरी दिया जाएगा तो यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं, जो कि लेवल फाइव के अंतर्गत आपको सैलरी दी जाएगी। शुरुआती तौर पे आपको उनतीस हजार दो सौ रुपये दिया जाएगा और लास्ट जो पेमेंट आपको देखने को मिल जाता है बावन हजार तीन सौ रुपये। कुछ इसमें ऐसे भी पोस्ट आपको देखने को मिलेंगे जिसमें डिप्लोमा धारक अप्लाई कर पाएंगे। और ये जो सारे पोस्ट आपको देखने को मिल जाते हैं ट्रेडमैन के अंतर्गत पोस्ट देखने को मिल जाते हैं और पोस्टों की संख्या कितने है, ये सभी चीजें यहाँ पे काउंट करके बताया भी गया है, जिसके बारे में मैं आपको जानकारी दूंगा। अब यहाँ पे अगला पोस्ट देखिए, जूनियर ऑफिस, ऑफिस असिस्टेंट का पोस्ट है, जिसमें टोटल सीटों की संख्या सत्ताईस देखने को मिल जाती है, उन्नीस हजार नौ सौ रुपये आपको सैलरी दी जाएगी। तीसरे नंबर पे सिविल मोटर ड्राइवर का पोस्ट है, जो कि डिप्लोमा वाले अप्लाई करेंगे, इसमें उन्नीस हजार नौ सौ रुपये आपको देखने को मिल जाता है। इसके बाद यहाँ पर टेली ऑपरेटर ग्रेड सेकेंड का पोस्ट है, जिसमें टोटल यहाँ पे सीटों की संख्या चौदह है। फायरमैन का यहाँ पे पोस्ट आपको देखने को मिल जाता है, जिसमें दसवीं पास वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और इसमें आपको टोटल सीटों की संख्या दो सौ सैंतालीस देखने को मिल जाती है। पेमेंट इसमें कितना दिया जाएगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं उन्नीस हजार नौ सौ रुपये प्रति माह देने की बात किया गया है। इसके बाद यहाँ पे एक और पेंटर जूनियर का पोस्ट है, इसमें जो आपको साथियों देखने को मिल जाता है टोटल सीटों की संख्या सात और इसमें भी आपको पेमेंट जो देने की बात की गई है उन्नीस हजार नौ सौ रुपये। इसके बाद यहाँ पे पेंटर, इसके बाद यहाँ पर आपको इसमें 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 भी देखने को मिल जाता है। इसके बाद एमटीएस का पोस्ट है, Tradesman Mate का पोस्ट देखने को मिल जाता है, जिसमें सबसे ज्यादा सीटों की संख्या है तीन सौ नवासी यहाँ पे सीटों की संख्या है। इसके बाद साथियों इसमें जो सैलरी आपको देखने को मिल जाएगी, यदि ट्रेडमैन पे आप अप्लाई करते हैं तो इसमें अठारह हजार से शुरुआत हो रही है और लास्ट पेमेंट आपको छप्पन हजार नौ सौ रुपये देखने को मिल जाता है। टोटल सीटें आप जब काउंट करेंगे यहाँ पर आपको टोटल उनासी देखने को मिल जाता है। अदर जो सीटें है उसको आप काउंट करेंगे तो टोटल इसमें जो आपको सीटों की संख्या देखने को मिलेगी सात सौ तेईस इसमें टोटल सीटों की संख्या है, जिसमें आप अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद साथियों आप नीचे आ जाइए तो यहाँ पे देखिए ईस्टर्न के लिए अलग है, वेस्टर्न के लिए अलग है। तो ईस्टर्न में साथियों असम, इसके बाद अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर आ जाता है, जिसमें यहाँ पर जो पोस्ट पे आप अप्लाई कर सकते हैं, जो कि यहाँ पे एमए का पोस्ट है, इसके बाद यहाँ पर जे ओ ए का पोस्ट है, ये सभी पोस्टों की यहाँ पे आपको कोड देखने को मिल जाता है, इस पर आप अप्लाई करेंगे। और यदि आप वेस्टर्न के अंतर्गत हैं तो दिल्ली हो गया, पंजाब हो गया, हिमाचल प्रदेश हो गया और यहाँ पे हिमालय हो गया, सॉरी हरियाणा हो गया, इसमें आप अप्लाई करेंगे। और भी आपको नीचे पोस्ट देखने को मिल जाते हैं, बहुत सारे यहाँ पे पोस्ट है जो कि यहाँ पे नॉर्दर्न के अंदर जम्मू एंड कश्मीर, यहाँ पे लद्दाख का भी जहाँ पे सीटें खाली है उसमें यहाँ पे दिखाया जा रहा है कि कहाँ पे कितनी सीटें खाली है। अब बहुत सारे छात्र यहाँ पे कंफ्यूज होंगे कि यहाँ पे जो स्टेट लिखा गया और यूटी लिखा गया, इसमें जो यहाँ पे राज्यों का नाम दिखाया जा रहा है, क्या उस राज्य के छात्र उसमें अप्लाई कर पाएंगे? तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यहाँ पर यह दर्शाया जा रहा है कि किस राज्य में कितनी सीटें खाली है, किस ट्रेड के लिए और किस पोस्ट पर खाली है, ये यहाँ पे दर्शाया जा रहा है। तो इसके अनुसार यहाँ पे सारी जानकारी आपको देखने को मिल जाती है। अब यहाँ पे नीचे आ जाइए, जैसे आप नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पे जो एप्लीकेशन आपका अप्लाई किया जाएगा उसकी ऑफिशियल वेबसाइट आपको देखने को मिल जाती है, जहां से आप फॉर्म को अप्लाई करेंगे। ये ध्यान रखिएगा, क्योंकि आप किसी अदर वेबसाइट के माध्यम से फॉर्म अप्लाई करते हैं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट भी हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। इसलिए इसकी ऑफिशियल वेबसाइट से आपको अप्लाई करना पड़ेगा। इसके बाद साथियों आप नीचे आ जाते हैं तो यहाँ पर आपको इसके बारे में और भी जानकारी देखने को मिल जाती है और कब तक ये जो फॉर्म है अप्लाई किया जाएगा इसके बारे में। तो उससे पहले आप इसके उम्र के बारे में देख लीजिए, क्योंकि बहुत सारे छात्र इसके बारे में जानकारी नहीं होगा इनको। तो कम से कम आपकी उम्र जो इसमें मांगा गया अठारह साल और ज्यादा से ज्यादा आपकी जो उम्र होनी चाहिए वो पच्चीस साल होनी चाहिए, इससे ज्यादा आपकी उम्र नहीं होनी चाहिए, अन्यथा आप अप्लाई नहीं कर पाएंगे। और मैं एक बार और आपको पोस्ट दिखा देता हूँ, बहुत सारे छात्र यहाँ पे कंफ्यूज होंगे। तो देखिए जो यहाँ पे मटेरियल असिस्टेंट का पोस्ट है, इसमें जो अप्लाई करेंगे ग्रेजुएशन वाले अप्लाई करेंगे।
जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का जो पोस्ट है इसमें बारहवीं पास वाले अप्लाई करेंगे, लेकिन यहाँ पे जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का जो पोस्ट है इसमें आपसे कंप्यूटर भी मांगा जाएगा, मतलब कि कंप्यूटर का नॉलेज आपको थोड़ा बहुत होना चाहिए। इसके बाद सिविल यहाँ पे आपको मोटर ड्राइवर का जो पोस्ट देखने को मिलता है इसमें दसवीं प्लस आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस भी होना चाहिए और कम से कम पाँच साल पुराना भी होना चाहिए या एक या दो साल एक्सपीरियंस है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद टेले ऑपरेटर का जो पोस्ट आपको देखने को मिल जाता है ग्रेड सेकेंड के अंतर्गत, इसमें टोटल सीटों की संख्या चौदह है, इसमें साथियों अप्लाई कर पाएंगे दसवीं पास वाले। इसके बाद फायरमैन का जो पोस्ट आपको देखने को मिल जाता है दो सौ सैंतालीस इसमें सीटें खाली है, इसमें दसवीं पास वाले अप्लाई करेंगे। इसके बाद यहाँ पे कारपेंटर जूनियर का जो पोस्ट है इसमें सात सीटें हैं, इसमें जो अप्लाई करेंगे वही छात्र जो ग्रेजुएशन कंप्लीट कर चुके हैं और जो छात्र ITI पास हैं वो लोग अप्लाई करेंगे। बाकी नीचे आप आ जाते हैं तो यहाँ पे जो अदर आपको सीटें देखने को मिल जाती है ट्रेडमैन की और भी सारी सीटें, इसमें दसवीं पास वाले भी अप्लाई कर सकते हैं और ITI वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। तो अभी आपके पास मौका है साथियों, अभी इसका शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया गया है, अभी हाल ही में इसका फुल नोटिफिकेशन जारी करने की अपडेट आई है और जैसे अपडेट आती है मैं आपको जानकारी जरूर दूंगा। फिलहाल ये जो फॉर्म है अभी अप्लाई होना शुरू नहीं हुआ है क्योंकि इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो वर्क नहीं कर रही है, मतलब कि इसका एक और नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा जिसका फाइनल डेट यहाँ पे कंफर्म होगा कि कब से ये फॉर्म भरा जाएगा और फॉर्म भरने की अंतिम डेट क्या होगी। यदि आपको जानकारी पसंद आती है तो इस वीडियो पर एक लाइक जरूर कीजिएगा।